लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडियाल लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए भारत में पहली इंटरस्टेट नेचरल गेस पाइपलाइग 1987 में 1987 में कमिशन हुई थी इसके बाद साल 2014 तर याने 27 साल में देश में 15,000 किलोमिटर नेचरल गेस पाइपलाइग बनी आज देश भर में 16,000 किलोमिटर से ज़ादा नई गेस पाइपलाइग पर काम चल रहा है ये काम अगले 5-6 वर्षों में पूरे होने का लक्ष है यानि जितना काम 27 वर्षों में हुआ हम उससे ज़्यादा काम उसके आदे समय में करने का लक्ष लेकर चल रहे हैं काम करने की यही रप्तार आज भारत की पहचान बन रही है 2014 के पहले के पांच सालों में सिर्फ 1,900 किलोमिटर रेल लाइनों का दोहरी करन होता था बीते साथ वर्षों में हमने 9,000 किलोमिटर से ज़्यादा रेल लाइनों की डबलिंग की है कहां उननी सो और कहां साथ हजार 2014 से पहले के पांच सालों में सिर्फ 3,000 किलोमिटर रेलिवे का बिजली करन हुआ था बीते साथ वर्षों में हमने 24,000 किलोमिटर से भी अधिक रेलिवे ट्रेक का बिजली करन किया कहां तीन हजार कहां 24,000 2014 के पहले लगबग 200 किलोमिटर ट्रेक पर ही मेटरो चल नहीं थी आज 700 किलोमिटर तक मेटरो का विस्तार हो चुका है और 1000 किलोमिटर नए मेटरो रूट पर काम चल रहा है 2014 के पहले 5 सालों में सिर्फ 60 पंचायतों को ही 60 पंचायतों को ही ऑप्टिकल फाइबर से जोड़ा जा सका था बीते साथ वर्सों में हमने डेड़ लाग से अधीग ग्राम पंचायतों को अप्टिकल फाइबर से कनेक कर दिया है कनेक्टिविटी के पारंपारिक माध्यमों के विस्तार के साथ साथ इनलेंड वाटरवेज और सी प्लेंज नया इंफ्रास्ट्रेक्टर भी देश को मिल रहा है 2024 तक देश में सिरफ पांच वाटरवेज थे आज देश में 13 वाटरवेज काम कर रहे हैं 2014 से पहले हमारे पॉर्ट्स पर वेशल टर्न अराउंड टाइम 41 अवर 41 गंटे से भी जानदा था अब ये घटकर 27 गंटे प्रह गया है इसे और कम करने का प्रयाद भी किया जा रहा है साथ यों कनेक्टिविटी के अलावा जरूरी दूसरे इंफ्रासेक्टेर के निर्मार को भी नई रप्तार दी गई है बिजली की प्रोडक्शन से लेकर ट्रांस्मिशन के पुरे नेटवर्क को ट्रांस्फर्म किया गया है वन नेशन वन पावर ग्रीड का संकल्प सित्ध हो चुका है 2014 तक देश में जहां तीन लाग सर्किट किलोमेटर पावर ट्रांस्मिशन लाइन्स थी वही आज ये बढ़कर सबाद चार लाग सर्किट किलोमेटर से भी जादा हो चुकी है न्यू एंड रिन्यूरबल एनर्जी के मामले में जहां हम बहुत ही मार्जिनल प्लेयर थे वही आज हम दुनिया के टॉप पाँच देशों में पहुँच चुके हैं 2014 के इंस्टॉल केपसिटी से करीब करीब तीन गुना केपसिटी यानि 100 गिगाओर्ट से जादा भारत हासिल कर चुका है